प्रिय दर्शकों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है, आज हम जानते हैं लेडर डी के बारे में, यानी अक्षर डी के बारे में, जिन लोगों का नाम डी अक्षर से सुरू होता है, वो कुशल प्रसासक, मेधावी, बिद्वान, एवं अच्छे मार्ग दर्शक होते हैं, अ ऐसे जातक नपातुला बोलते हैं, और जो बोलते हैं, वो उत्सा दिलाने वाला होता है, वो अपने लक्ष के प्रती वाफादार होते हैं, तथा उसे पाने के लिए किसी भी प्रगार की बाधा या परिस्तिती से नहीं गबरा दे, ऐसे जातकों को अपने मान सम्मान की पिचारों पर अडिग रहते हैं, प्रवल आत्म विश्वासी वचन की पक्के जिम्मेदार व्यक्ति होते हैं, मान प्रतिष्ठा को बहुत महत्तु देते हैं, अगर मान प्रतिष्ठा प्रान देकर भी बनी रह सके तो ये चुकते नहीं, सफल प्रसाशक, कुशलनीता, एवं त्यागी होते हैं, ऐसे जातक अध्यतिक मिलनसार होते हैं, तथा आत्म विश्वास इनमें कूट कूट कर भरा होता है, ऐसे जातक विनम्रता का दिखावा करते हैं, परन्तु आचरन एवं विहवार में भिन्नता होती हैं, ऐसे लोग किसी भी बात पर सहज विश्व पास नहीं करते और ना ही किसी के अंदेभक्त होते हैं। ये कहने को तो सब की हां में हां मिलाते हैं, परंतु करते वही हैं जो इनका दिल चाहता है। ऐसे जातक कूट नीती एवं राज नीती के प्रकान पंडित होते हैं। ये अपने मान समान को ठेंस ना पहुचे, इसका पूरा ध्यान रखते हैं। ये अपने विप्रीत के सहयोग से आगे बढ़ते हैं। बी संतुलन का परिचायक है। इन लोगों की इक्षाशक्ती बेहत मजबूत होती हैं और वे बेहत जिद्धी प्रविर्ति के भी होते हैं। वे अपार में ये लोग सफल साबित होते हैं और किसी भी रूप में समझोता नहीं करते हैं। तो दर्शकों अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया तो फ्लीज इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।